हेलो दोस्तों, नमस्कार। दिन भर की बड़ी खबर बिना देरी के बताएंगे, जहां सबसे पहले बताएंगे भारत के दुश्मनों को कहां से मिल रहे NATO फौज के हथियार। कश्मीर से लेकर पंजाब तक हो रही है सप्लाई, इसने भारतीय सैनिकों को चौंका दिया है। दोस्तों बताएंगे बड़ी खबर, साथ ही बताएंगे बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के विदेश मंत्री का शातिर पना, दिखाएंगे कैसे pakistan प्रेम दिखाने की कोशिश की जा रही है, भारत को भड़काने की कोशिश की जा रही है। तो वहीं बताएंगे भारत के पास जल्द आ रहा है रूस से महाविनाशक जंगी जहाज, चीन की निकल जाएगी हेकड़ी। तो वहीं कश्मीर पहुंचते ही आखिर प्रधानमंत्री मोदी जी के लिए क्या बोल दिया राहुल गांधी ने, खूब होने लगा हल्ला दोस्तों। तो वहीं हरियाणा में अब की बार किसकी बनेगी सरकार, बताएंगे किसने भविष्यवाणी की है। तो वहीं एमसीडी स्टैंडिंग कमेटी चुनाव में आम आदमी पार्टी को लगा बड़ा झटका, रिजल्ट आ गए सामने। दोस्तों बताएंगे बीजेपी को कितनी जोन में जीत मिली है। दोस्तों सारी जानकारियां विस्तार से बताएंगे, बस आप वीडियो के अंत तक बने रहेगा। और खबरों में आगे बढ़ने से पहले देश भारत का पुरजोर समर्थन करते हैं, निरंतर विकास होते हुए देखना चाहते हैं भारत में, तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद अवश्य कह दीजिएगा। तो बात करें पहली बड़ी खबर की, जहां भारत के दुश्मनों को कहां से मिल रहे हैं NATO फौज के हथियार, चौंका दिया है दोस्तों इन्होंने। कश्मीर से लेकर पंजाब तक हो रही है इसकी सप्लाई। बता दें NATO यानी नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको अब हर कोई जानता है। जब से यूक्रेन रशिया में लड़ाई हुई है, NATO ऑर्गेनाइजेशन को बच्चा बच्चा जानता है। दोस्तों NATO अपने सदस्य देशों को रक्षा सहयोग के तहत हथियार उपलब्ध कराता है। ये हथियार आमतौर पर अत्याधुनिक होते हैं और इन्हें कड़ी सुरक्षा के साथ भेजा जाता है। लेकिन हाल के कुछ वर्षों में देखा गया है कि ये हथियार कुछ असामाजिक तत्वों जैसे कि अपराधी गिरोह और आतंकवादी समूहों के पास पहुंच रहे हैं। इसका एक प्रमुख कारण है हथियारों की तस्करी। भारत में ऐसे कई गिरोह और आतंकवादी समूह है जो इन हथियारों को अपने आपराधिक गतिविधियों के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ये न केवल राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए खतरा है बल्कि सामाजिक शांति के लिए भी एक गंभीर चुनौती है। पिछले महीने पंजाब के शहरों में स्थित एक चेक पोस्ट पर पुलिस टीम ने बड़े अपराध का खुलासा किया। मामला तब पकड़ में आया जब पुलिस ने एक मारुति सुजुकी स्विफ्ट कार को तेज रफ्तार में आते देखा। पुलिस टीम ने तुरंत कार को रोकने का सिग्नल दिया, लेकिन कार में सवार लोग रुकने की बजाय भागने का प्रयास करने लगे। हालांकि पुलिस की चुस्ती और मुस्तैदी के चलते अपराधी भागने में असफल रहे और उनकी कार पुलिस बैरिकेड से टकरा गई। दोस्तों कार की तलाशी के दौरान पुलिस ने दो संदिग्ध व्यक्तियों को हिरासत में लिया। इनकी पहचान हरप्रीत सिंह उर्फ हैप्पी और लवप्रीत सिंह के रूप में हुई है। दोनों की आपराधिक पृष्ठभूमि पहले से ही दर्ज थी। अब ऐसे में दोस्तों उस गाड़ी में जो जो उनके साथ हथियार बरामद हुए हैं, उन हथियारों पर क्लियर लिखा हुआ है कि this weapons is made only for NATO armies, यानी कि दोस्तों ये हथियार NATO आर्मीज के लिए बनी हुई हैं। ऐसे में सबसे बड़ा सवाल ये उठता है कि भारत के दुश्मनों को ये NATO में बनी हथियारों को मुहैया करवा कौन रहा है। ऐसे में इसको लेकर जांच बैठाई जारी। दोस्तों देखना ये होगा कि कौन निकलकर सामने आता है इसके पीछे जो भारत को दहलाने की कोशिश में लगा हुआ है। लेकिन दोस्तों अगर NATO की बात हो रही है तो एक देश जरूर आप समझ पा रहे होंगे कि उसका हाथ हो सकता है। comment में बताना मत भूलेगा। देखते हैं क्या कहती है हमारी भारत की प्रिय जनता। तो वहीं आपको बता दें बॉर्डर पर हथियार रोके भारत। जी हां, बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के विदेश मंत्री का बड़ा ही शातिरपना दिमाग दिखाया pakistan प्रेम। बता दे बांग्लादेश की अंतरिम सरकार के विदेश मामलों के सलाहकार मोहम्मद तौहीद हुसैन ने भारत को लेकर अपना शातिरपना जाहिर किया है। उन्होंने नई दिल्ली पर आम बांग्लादेशियों की मांगों पर महत्व न देने और वर्तमान में बांग्लादेश में रह रहे 10 लाख से अधिक रोहिंग्या शरणार्थियों को वापस भेजने में मदद न करने का आरोप लगाया। abp news के साथ एक इंटरव्यू में उन्होंने बीएसएफ की गोलीबारी में मौत का जिक्र किया और कहा कि सीमा पर एक व्यक्ति की हत्या होती है और पूरे बांग्लादेश में उसका दर्द महसूस किया जाता है। उन्होंने कहा कि सीमा पर भारत को हत्याओं को रोकने की आवश्यकता है। इस दौरान उनका pakistan प्रेम भी सामने आया है। जी हां, बता दें सार्क के बारे में बात करते हुए बांग्लादेश के विदेश सलाहकार ने कहा कि हम चाहते हैं कि सार्क प्रक्रिया फिर से पुनर्जीवित हो। भारत pakistan की दुश्मनी को अलग रखा जा सकता है। यहाँ ये जानना जरूरी है कि शेख हसीना के कार्यकाल में सार्क में बांग्लादेश और भारत साथ साथ थे, जिसके चलते pakistan की यहाँ दाल नहीं गल रही थी। नई दिल्ली और ढाका के संबंधों को लेकर हुसैन ने कहा कि भारत जानता है कि बांग्लादेश के लोग क्या चाहते हैं, लेकिन शायद उन्होंने लोगों के बजाय एक व्यक्ति और एक पार्टी के साथ संबंधों को अधिक महत्व दिया। ऐसे में दोस्तों पाकिस्तानी प्रेम यानी अपनी औकात दिखाते नजर आए हैं बांग्लादेश की नई ये सरकार के मंत्री और नेता, जो कहीं ना कहीं ये दर्शा रहे हैं कि वो भारत को दरकिनार करके ही रहेंगे। तो वहीं आपको बता दें भारत के पास जल्द आ रहा है रूस से महाविनाशक जंगी जहाज, चीन की निकल जाएगी हेकड़ी। कितनी है इसकी ताकत? बता दें भारतीय नौसेना की ताकत में जल्द ही बहुत बड़ा इजाफा होने जा रहा है। भारत के लिए रशिया में दो तलवार क्लास स्टील्थ जंगी जहाज तैयार किए जा रहे हैं, जिनमें से एक इसी महीने नौसेना के पास पहुंचने वाला है। यह जहाज सुपरसोनिक मिसाइलों से लैस होगा। मॉस्को और नई दिल्ली ने 2018 में एक अनुबंध पर हस्ताक्षर किए थे, जिसके तहत रूस चार जंगी जहाज भारत को देगा। इनमें से दो जहाज का निर्माण रूस में होना है, जबकि बाकी दो मेक इन इंडिया पहले के तहत भारत में बनाए जाएंगे। रूसी समाचार एजेंसी आर आई ए नोवोस्ती ने बताया कि ये युद्धपोत ब्रह्मोस मिसाइलों से लैस होंगे, जिन्हें भारत और रूस ने मिलकर विकसित और निर्मित किया है। तो वहीं आपको बता दें कश्मीर पहुंचते ही प्रधानमंत्री मोदी के लिए ये क्या बोल गए राहुल गांधी, खूब हो रहा हल्ला। दोस्तों jammu kashmir के रामबन में कांग्रेस सांसद और loksabha में नेता विपक्ष राहुल गांधी ने बुधवार बड़ी जनसभा को संबोधित किया। इस रैली में कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने पीएम मोदी पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि पहले बीजेपी के लोग कहते थे कि नरेंद्र मोदी और बीजेपी को कोई हरा नहीं सकता। उन्होंने कहा कि नरेंद्र मोदी जी कहते थे मैं भगवान से सीधे बात करता हूं। कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने कार्यक्रम को संबोधित करते हुए कहा कि इस loksabha चुनाव में भगवान ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को सीधा मैसेज दे दिया कि भगवान सिर्फ आम जनता से बात करते हैं, वो आम जनता की भलाई के लिए काम करते हैं। उन्होंने कहा कि हमने नरेंद्र मोदी को साइकोलॉजिकली हरा दिया है, उनके सामने इंडिया गठबंधन खड़ा हो गया है, जिससे उनका पूरा आत्मविश्वास गायब हो चुका है। राहुल गांधी ने कहा कि उन्होंने loksabha चुनाव से पहले नरेंद्र मोदी छाती चौड़ी करके आते थे, अब उनके कंधे झुक गए हैं। इस बार उन्होंने संसद में घुसने से पहले संविधान माथे पर लगाया और फिर अंदर गए। ये कहीं ना कहीं दोस्तों jammu kashmir पहुंचते ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी पर बड़ा कटाक्ष करते नजर आए हैं राहुल गांधी, जो कि हमेशा की तरह बिना मोदी जी को कोसे उनकी रोटी शायद नहीं पचती। आप क्या कहना चाहेंगे दोस्तों, अपनी राय अवश्य दीजिएगा, क्योंकि नेता कभी भी विकास की बात नहीं करता। ये तो वाकई में दोस्तों प्रैक्टिकली प्रूवन है। खास करके विपक्ष सरकार को कोसने की कोशिश करता है, ना कि अपनी बात वो लोगों को बताए। इस पर आपकी राय तो बनती है। तो वहीं आपको बता दें, हरियाणा में अब की बार किसकी बनेगी सरकार, सत्यपाल मलिक ने कर दी बड़ी भविष्यवाणी। हरियाणा में विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी पार्टियां लगातार रणनीति बनाने में जुटी हैं। बीजेपी, कांग्रेस से लेकर तमाम पार्टियां अपने अपने दावे और वादे कर रही हैं। इस बीच jammu kashmir के पूर्व गवर्नर सत्यपाल मलिक ने हरियाणा चुनाव को लेकर बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनने जा रही है। हरियाणा तक से बातचीत में सत्यपाल मलिक ने कहा कि हरियाणा में तो बीजेपी धरोधार हारेगी, उसके आने का कोई सवाल ही क्या पैदा नहीं होता। हरियाणा में कांग्रेस आ रही है, बीजेपी का कोई मास्टर प्लान काम नहीं करेगा। जनता जब खिलाफ हो जाती है तो कोई चीज काम नहीं आती। ये कहना है दोस्तों सत्यपाल मलिक का। और आप समझ भी पा रहे होंगे कि उनका ये बयान कि कांग्रेस पार्टी जीतेगी हरियाणा में, ये कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी से खफा होने का ही उनका एक वजह हो सकता है कि वो कांग्रेस को जिताने की बात कर रहे हैं। बहरहाल दोस्तों इस पर आपकी राय तो बनती है सत्यपाल मलिक के इस भविष्यवाणी को लेकर। तो वहीं आपको बता दें, बांग्लादेशी नाबालिग हिंदू लड़की की बॉर्डर के पास गोली मारकर हत्या, जान बचाकर भाग रही थी ये भारत। दरअसल बांग्लादेश की एक नाबालिग हिंदू लड़की को बॉर्डर गार्ड बांग्लादेश यानी कि बीजीबी बोले तो बांग्लादेश की फोर्स ने गोली मारकर हत्या कर दी। नाबालिग लड़की को उस वक्त गोली मारी गई जब वो अपने ही देश में अत्याचारों से बचने के लिए त्रिपुरा जाने की कोशिश कर रही थी। ये घटना रविवार रात को हुई है, लेकिन बीएसएफ ने सोमवार को उनकोटी जिले के कैलाश शहर में भारत बांग्लादेश सीमा के जीरो पॉइंट के पास स्वर्ण दास का शव बरामद किया। जी हाँ, तो वहीं आपको बता दें, pakistan और तालिबान के बीच शुरू हुई नई जंग, बॉर्डर पर देर रात तक हुई भारी गोलीबारी, कई लोगों के मरने की है आशंका। दरअसल अफगान तालिबान और pakistan के बीच बुधवार को बॉर्डर पर नई जंग शुरू हो गई है। अफगानिस्तान के खामा प्रेस की रिपोर्ट के अनुसार बुधवार शाम करीब सात बजे खोस्त प्रांत के जाजी मैदान जिले में काल्पनिक डूरंड रेखा पर पाकिस्तानी बलों के बीच भारी गोलीबारी शुरू हो गई, जो देर रात तक जारी रही। दोनों पक्ष भारी हथियारों का इस्तेमाल कर रहे हैं। स्थानीय सूत्रों ने बताया है कि अफगान बल डूरंड लाइन से लगे सीमावर्ती इलाके में नई चौकियों का निर्माण कर रहे हैं, जिसके चलते झड़प शुरू हो गई। pakistan और अफगानिस्तान के बीच सीमा को लेकर विवाद है। स्थानीय सूत्रों के हवाले से खामा प्रेस ने बताया कि अफगान तालिबान के बल तीन दिनों से यहां चौकी का निर्माण कर रहे हैं। महज न्यूज ने स्थानीय और अफगान सूत्रों के हवाले से देर रात में बताया है कि फिलहाल दोनों पक्षों के बीच गोलीबारी बंद हो गई है। पाकिस्तानी पक्ष के स्थानीय लोगों दोनों तरफ के कई लोगों के मारे जाने की आशंका जताई है, लेकिन अभी तक कोई विस्तृत जानकारी उपलब्ध नहीं है। तो वही बता दें, ब्रह्मोस की ताकत से लवरेज फिलीपींस चीन को दिखाई कड़े तेवर, बढ़ने लगी ड्रैगन की धड़कन। दरअसल दक्षिण चीन सागर में फिलीपींस के एक्शन से चीन के पसीने छूट रहे हैं। फिलीपींस की ओर से बढ़ती हवाई गतिविधियों ने चीन की सिरदर्दी बढ़ा दी है। फिलीपींस की इस आक्रामकता को देखते हुए बीजिंग स्थित think tank the South China Sea Strategic Situation Probing Initiative यानी एस ने हाल ही में चेतावनी दी है कि फिलीपींस के हवाई उकसाई उकसावे से केवल विवाद ही नहीं बढ़ेगा, बल्कि इससे और गंभीर दुर्घटनाओं का खतरा बढ़ सकता है। वहीं दक्षिणी चीन सागर में अपनी स्थिति को लेकर फिलीपींस के हौसले पहले से ही बुलंद है। इसके पीछे की वजह फिलीपींस को भारत से मिली ब्रह्मोस मिसाइल प्रणाली है। जी हाँ दोस्तों, ब्रह्मोस के बाद अब फिलीपींस ने अमेरिका से टाइफॉन मिसाइल लॉन्चर हासिल करने की ओर कदम बढ़ाया है। इस अत्याधुनिक मिसाइल प्रणाली की वजह से दक्षिण चीन सागर में फिलीपींस चीन को काउंटर कर सकता है। फिलीपींस के इस तेवर से चीन परेशान नजर आ रहा है। तो वहीं बता दें, आईएमएफ ने pakistan को थमाया झुंझुना, उल्टे कर दी लोन के बदले नई डिमांड। Shehbaz शरीफ की क्यों उड़ी नींद? बता दें, पड़ोसी देश pakistan की अर्थव्यवस्था पिछले कुछ वर्षों से खस्ता हाल में चल रही है। वहां की सरकार रोजमर्रा के कामों के लिए भी विदेशी कर्ज पर निर्भर है। देश पर पहले से ही सऊदी अरब या संयुक्त अरब अमीरात और चीन जैसे मित्र देशों के लाखों करोड़ों रुपए का ऋण है। इसके बावजूद pakistan की Shehbaz शरीफ सरकार अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष यानी आईएमएफ से सात अरब डॉलर का कर्ज लेने की कोशिश कर रही है। हाल ही में आईएमएफ के अधिकारियों और pakistan वित्त मंत्रालय के अधिकारियों के बीच वर्चुअल मीटिंग थी, जिसमें अगली किस्त जारी करने पर फैसला लिया जाना था, लेकिन आईएमएफ ने Shehbaz शरीफ सरकार को जोरदार झटका दिया है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के कार्यकारी बोर्ड ने pakistan को आर्थिक पैकेज देने की मंजूरी के लिए कोई समय सीमा नहीं दी है। इस तरह pakistan का प्रपोजल फिलहाल ठंडे बस्ते में चला गया है। तो वहीं आपको बता दें, आईएनएस अरिघात ने उड़ाई दुश्मनों की नींद, रडार में आए pakistan का इस्लामाबाद और चीन का यूनान। जी हां, आईएनएस अरिघात को उनतीस अगस्त को भारतीय नौसेना में शामिल किया गया था। यह न्यूक्लियर पनडुब्बी से pakistan और चीन दोनों ही देश सकते में आ गए। आईएनएस अरिघात से न्यूक्लियर ट्रॉइड मजबूत हुआ है। इसमें नई तकनीक के सेंसर और पेरिस्कोप सहित कई उपकरण लगे होने की बात कही जा रही है। जाहिर तौर पर तकनीक से लैस होने की वजह से यह दुश्मन के लिए काफी घातक साबित होगी। आईएनएस अरिघात में मिसाइल हैच की संख्या दुगनी होने की बात कही जा रही है। इस संबंध में नौसेना के सूत्रों ने बताया है कि ज्यादा मिसाइलें ले जाने में सक्षम है और इसमें ज्यादा शक्तिशाली रिएक्टर भी होंगे। दोस्तों, आईएनएस अरिघात परमाणु रिएक्टर लगे हुए हैं, जिसकी वजह से वो कई महीनों तक पानी में डूबा रह सकता है। अगर बंगाल की खाड़ी के उत्तरी भाग से टारगेट किया जाए तो के पंद्रह मिसाइल तिब्बत स्वायत्त क्षेत्र और चीन के यूनान प्रांत में रणनीतिक लक्ष्यों पर निशाना साध सकती है। वहीं बता दें, भारत के नक्शे के साथ नेपाल ने नोट छापना किया शुरू, क्या फिर बढ़ेगा दोनों देशों में सीमा विवाद? दरअसल सीमा विवाद को लेकर नेपाल और भारत के साथ तनातनी लगातार जारी है। पिछले दिनों नेपाल ने नोट पर नया नक्शा छापने को मंजूरी दी थी, जिसमें कई इलाके भारत के दिखाए गए थे। अब खबर है कि नेपाल ने इन नोटों को छापना शुरू कर दिया है। नेपाल खबर डॉट कॉम की रिपोर्ट के अनुसार नेपाल का केंद्रीय बैंक अपडेट नक्शे वाले नोट छापने की तैयारी कर रहा है। इनमें भारत के विवादित इलाके भी छापे जाएंगे।
रिपोर्ट में बताया गया है कि बैंक के संयुक्त प्रवक्ता दिली राम ने इसकी पुष्टि की है। प्रवक्ता ने कहा कि नेपाल के बैंक ने नक्शे के साथ नोट छापने की प्रक्रिया को आगे बढ़ा दिया है। नए नक्शे में काला पानी, लिपुलेख और लिम्पियाधुरा शामिल है। इन इलाकों पर भारत अपना कब्जा बताता है। कब्जा क्या दोस्तों, भारत के ही ये इलाके हैं, जबकि नेपाल इसे अपने इलाके बताता रहा है। नेपाल रिपोर्ट में कहा गया है कि बैंक नोटों की छपाई छह महीने से एक साल में पूरी हो जाएगी। फ़िलहाल सौ रुपए के नोट पर ये भारत के क्षेत्रों को छापेगा नेपाल, जो वाकई में दोस्तों भारत को बहुत बड़े झटके के रूप में देखा जा रहा है। वैसे भी ओली दोस्तों चीन समर्थक हमेशा से माने जाते आए हैं, उन्होंने हमेशा से चीन का साथ दिया है बजाय भारत के, और ये कदम उठाना कोई बहुत बड़ी अतिशयोक्ति की बात नहीं है। लेकिन बात है कि अब इन क्षेत्रों को नक्शे के आड़ में नोटों पर छापा जा रहा है। इस पर आपकी क्या राय है दोस्तों, comment में लिखना मत भूलिएगा, और नेपाल को क्या जवाब देना चाहेंगे आप लोग बताना मत भूलिएगा। तो वहीं बता दें, अमेरिकी चुनाव में रशिया की एंट्री, वोटर्स को लेकर साजिश रचने का आरोप। बता दें, अमेरिकी सरकार रशिया पर 2024 के इस राष्ट्रपति चुनाव में दुष्प्रचार करने की कोशिश का आरोप लगाने जा रही है। ये जानकारी बुधवार को सामने आई है, जिसमें कहा गया है कि रूस ने ऑनलाइन प्लेटफॉर्मों का इस्तेमाल करके अमेरिकी वोटर्स को गलत जानकारी देने की कोशिश की है। बाइडेन प्रशासन इस मामले में एक औपचारिक घोषणा करेगा, जिसमें रूसी राज्य मीडिया नेटवर्क आरटी को मुख्य रूप से निशाना बनाया जाएगा। अमेरिकी अधिकारियों का मानना है कि आरटी और अन्य ऑनलाइन प्लेटफॉर्मों के ज़रिए से रूस ने अमेरिकी चुनावों में हस्तक्षेप करने की कोशिश की है। इस घोषणा के साथ ही न्याय विभाग के चुनावी खतरे टास्क फोर्स भी होगी, जिसमें अटॉर्नी जनरल मेरिक गार्लैंड और एफबीआई के निदेशक क्रिस व्रे शामिल होंगे। दोस्तों वहीं बता दें, नाइजीरिया में बोको हराम का आतंक, सौ से ज़्यादा लोगों को उतारा एक साथ मौत के घाट। दोस्तों पूर्वोत्तर नाइजीरिया में संदिग्ध बोको हराम के चरमपंथियों ने एक भयानक हमला किया, जिसमें कम से कम सौ ग्रामीणों को मौत के घाट उतार दिया। ये घटना रविवार को योबे के तारमुवा परिषद क्षेत्र में हुई है। स्थानीय लोगों के अनुसार पचास से ज़्यादा चरमपंथी बाइक पर सवार होकर आए और उन्होंने पहले तो गोलीबारी की और फिर बिल्डिंग में आग लगा दी। योबे के उप गवर्नर ईदी बार्डे गुबाना ने बताया कि हमले में चौंतीस लोगों की मौत हो गई है, लेकिन स्थानीय नेता जना उमर के अनुसार असली संख्या 102 है, यानी कुल 102 लोगों की ग्रामीणों की मौत हुई है। दोस्तों बोको हराम हमेशा से लोगों की हत्या करने में सम्मिलित रहा है। तो वहीं बता दें, सिर झुकाकर टोपी उतारकर वोट की विनती उमर अब्दुल्ला ने कश्मीर की जनता से भावुक करके मांगी अपील। बता दें, jammu kashmir में चुनाव की तैयारियाँ जोरों पर है, सियासी बैठकों और रैलियों का दौर जारी है। इस बीच गांदरबल में पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए उमर अब्दुल्ला ने बेहद भावुक होकर लोगों से आगामी चुनावों में समर्थन की अपील की है। सिर झुकाकर और अपनी टोपी उतारते हुए उन्होंने निवासियों से सीट जीतने में उनकी मदद करने का अनुरोध किया। उन्होंने कहा कि यह चुनाव उनके लिए व्यक्तिगत रूप से बहुत महत्वपूर्ण है। दोस्तों उमर अब्दुल्ला ने बुधवार को गांदरबल विधानसभा क्षेत्र के लिए अपना नामांकन पत्र दाखिल किया, जहां उनका मुकाबला पीडीपी उम्मीदवार बशीर अहमद मीर से है। यह चुनाव अब्दुल्ला के लिए खास महत्व रखता है, क्योंकि हाल ही में उन्हें बारामूला से loksabha चुनाव में हार का सामना करना पड़ा था। वहीं बता दें, तालिबान चुरा रहा भारतीयों के गीतों की धुन, मशहूर गीतों की तर्ज पर इस्लामिक धार्मिक गीत बनाकर किए जारी फजीहत भारी मात्रा में हुई है। दोस्तों बता दें, अफ़गानिस्तान की सत्ता पर काबिज तालिबान ने हाल ही में नए नशीद यानी धार्मिक गीत जारी किए हैं। तालिबान अपने नए नशीदों में अफगानिस्तान और भारतीय संगीत की धुनों का इस्तेमाल किया है, यानी तालिबान अपने नशीदों के लिए उन गानों की ही धुन चुरा रहा है जिनको वो हराम कहता है। अमू टीवी ने तालिबान नियंत्रित मीडिया की ओर से हाल ही में जारी नशीदों की जांच के बाद ये दावा किया है। अमू टीवी की रिपोर्ट कहती है कि ये नशीद लोकप्रिय अफगान और भारतीय संगीत की धुनों का इस्तेमाल करते हुए बनाए गए हैं। अमू ने अफगानिस्तान के एक संगीत विशेषज्ञ की मदद भी इसमें ली है, जिन्होंने माना है कि भारतीय संगीत की मदद इन नशीदों में ली गई है। हालांकि सुरक्षा चिंताओं की वजह से अफगानिस्तान के संगीत विशेषज्ञ की पहचान नहीं बताई गई है। दोस्तों बता दें वहीं कनाडा का चीन पर बड़ा और करारा प्रहार, चीनी इलेक्ट्रिक वाहनों पर 100 प्रतिशत टैक्स का कर दिया ऐलान। बता दें चीन ने इलेक्ट्रिक वाहनों के उत्पादन को नए ट्रोजन हॉर्स के रूप में इस्तेमाल करना शुरू कर दिया है ताकि वो वैश्विक प्रतिस्पर्धा को खत्म कर सके। अमेरिका, यूरोपीय संघ और कनाडा ने इस पर प्रतिक्रिया देते हुए चीनी आयात पर टैक्स बढ़ाने का फैसला किया है। चीन की इलेक्ट्रिक वाहनों के उत्पादन में बढ़त देकर कई देशों ने इसे रोकने के लिए कदम उठाए हैं। ये देखा गया है कि चीन के अत्यधिक उत्पादन और सस्ते उत्पादों के कारण स्वस्थ प्रतिस्पर्धा खत्म हो रही है। कई देश अब बीजिंग पर अनुचित व्यापारिक प्रथाओं का आरोप लगा रहे हैं। अमेरिका के बाद अब कनाडा ने भी चीनी ईवीएस पर 100 प्रतिशत टैक्स लगाने का फैसला किया है। ये टैक्स इस वजह से लगाया गया है ताकि चीनी कंपनियों की अनुचित प्रतिस्पर्धा को रोका जा सके। वहीं बता दें वेनेजुएला के राष्ट्रपति के ऐलान से दुनिया हैरान, कहा एक अक्टूबर से ही शुरू होगा क्रिसमस फेस्टिवल। दोस्तों पूरी दुनिया क्रिसमस का त्योहार 25 दिसंबर को मनाती है, लेकिन वेनेजुएला के तानाशाह निकोलस मादुरो सितंबर में क्रिसमस की फीलिंग ले रहे हैं। यही कारण है कि उन्होंने उत्सव का ऐलान एक अक्टूबर को कर दिया है। मादुरो का हर सोमवार एक टीवी शो आता है जिसमें उन्होंने अपने दर्शकों को खुश करने के लिए कह दिया कि सितंबर में ही क्रिसमस की खुशबू आ रही है। मादुरो का कहना था कि इस साल सभी को धन्यवाद करने के लिए और सम्मान करने के लिए वो एक अक्टूबर को क्रिसमस की शुरुआत कर रहे हैं। ये क्रिसमस सभी के लिए शांति, खुशी और सुरक्षा के साथ आया है। दोस्तों वहीं बता दें सिंगापुर पहुंचे प्रधानमंत्री मोदी, एशिया के सबसे बड़े वित्तीय केंद्र से मजबूत होती भारत की दोस्ती क्यों है ये अहम दौरा। दरअसल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बुधवार चार सितंबर को सिंगापुर की दो दिवसीय यात्रा पर पहुंचे हैं। पीएम मोदी सिंगापुर के अपने समकक्ष लॉरेंस वोंग के निमंत्रण पर वहां पहुंचे हैं, जो इस दक्षिण पूर्व एशियाई देश की उनकी पांचवी आधिकारिक यात्रा है। प्रधानमंत्री मोदी ब्रुनेई की अपनी पहली आधिकारिक यात्रा समाप्त करने के बाद सिंगापुर पहुंचे। दो दिवसीय यात्रा के दौरान वो सिंगापुर के लॉरेंस प्रधानमंत्री लॉरेंस वोंग से मुलाकात करेंगे। इसके साथ ही वो राष्ट्रपति थर्मन शानमुगरत्नम वरिष्ठ मंत्री और प्रधानमंत्री ली सिन लुंग और एमिरेट्स वरिष्ठ मंत्री गोह चोक टोंग से मिल रहे हैं। पीएम मोदी का सिंगापुर दौरा बहुत खास है। सिंगापुर इस क्षेत्र में भारत का मित्र रहा है। तो वहीं आपको बता दें भारी बारिश से गुजरात में एक हफ्ते में उनचास लोगों की मौत, राहत बचाव एजेंसियों ने सैंतीस हजार लोगों को बचाया। जी हाँ, गुजरात इस समय बाढ़ का दंश झेल रहा है। राज्य के कई जिलों में बाढ़ के पानी के आम जनजीवन बहुत प्रभावित हुआ है। तो वहीं सरकारी आंकड़े के मुताबिक राज्य में अगस्त महीने में हुई भारी बारिश से उनचास लोगों की मौत हो चुकी है। पच्चीस से तीस अगस्त के बीच गुजरात के कई इलाकों में गहरे दबाव के कारण भारी से बहुत भारी बारिश हुई। राज्य राहत आयुक्त आलोक कुमार पांडे ने बताया कि गुजरात राजस्थान सीमा पर बना दबाव धीरे धीरे अरब सागर में चला गया, जो बाद में चक्रवाती तूफान आसना में बदल गया। दोस्तों वहीं बता दें, भारत के खाते में चौथा गोल्ड मेडल हरविंदर ने रचा इतिहास, सिंह इज किंग के लगे नारे। जी हाँ, पैरालंपिक में भारत के एथलीट गुच्छों में मेडल जीतते नजर आ रहे हैं। आधी रात भारत के लिए गुड न्यूज देखने को मिल रही है। तीरंदाज हरविंदर सिंह ने गोल्ड मेडल जीतकर भारत की मेडल टैली में एक और चांद लगा दिया है। हरविंदर ने तीरंदाजी के फाइनल में पोलैंड के लुकाज सीजे को बेहतरीन अंदाज में टक्कर दिया। उन्होंने पोलैंड के खिलाड़ी को छह जीरो से मात देकर गोल्ड पर कब्जा कर लिया है। दोस्तों वहीं आपको बता दें, एमसीडी स्टैंडिंग कमेटी चुनाव में आम आदमी पार्टी को तगड़ा झटका, बीजेपी ने 12 में से 7 जोन में जीत की दर्ज। जी हां, दिल्ली नगर निगम चुनावों में बीजेपी ने 12 जोन में से 7 जोन में जीत हासिल की है। इसके उलट आम आदमी पार्टी सिर्फ 5 जोन में ही जीत दर्ज कर पाई है। निगम में हुए ये चुनाव अहम है क्योंकि इससे नगर निगम की प्रभावशाली स्टैंडिंग कमेटी के स्ट्रक्चर में बदलाव होंगे। यह कमेटी नगर निगम में अहम प्रशासनिक और वित्तीय मामलों को देखती है। बीजेपी के सात जोन में जीतने से पार्टी ने इन क्षेत्रों से स्टैंडिंग कमेटी के लिए सात सदस्यों की बढ़त बनाई है और इसके साथ ही कमेटी का नेतृत्व बीजेपी के पास आ गया है, जिसकी निगरानी एलजी करेंगे। इसके अलावा बीजेपी के दो सदस्य हाउस से चुने गए हैं, जिससे स्टैंडिंग कमेटी में उनका कुल सदस्य संख्या नौ हो गया है। दोस्तों ऐसे में आम आदमी पार्टी को तगड़ा झटका मिला है। तो वहीं बता दें, बीजेपी ने जारी की सड़सठ उम्मीदवारों की पहली सूची, करनाल की जगह लाडवा से लड़ेंगे सीएम सैनी। दोस्तों हरियाणा विधानसभा चुनाव के लिए भाजपा ने बुधवार रात सड़सठ उम्मीदवारों की पहली सूची जारी कर दी है। इसमें सत्रह विधायकों और आठ मंत्रियों को दोबारा टिकट दी गई है। पार्टी ने आठ महिलाओं को भी उम्मीदवार बनाया है। मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी को करनाल की जगह कुरुक्षेत्र के लाडवा विधानसभा क्षेत्र से चुनाव लड़ेंगे। बीजेपी ने सत्रह विधायकों और आठ मंत्रियों को दोबारा मौका दिया है। वहीं अंबाला के मेयर शक्ति रानी शर्मा को कालका सीट से टिकट देकर चौंका दिया है। हरियाणा उम्मीदवारी की उम्मीदवारों की पहली लिस्ट में बीजेपी ने कई पूर्व सांसदों के साथ जननायक जनता पार्टी यानी जेजेपी छोड़कर पार्टी में शामिल होने वाले नेताओं को भी मैदान में उतारा है। पार्टी ने टिकट बंटवारे में अपने कई दिग्गज नेताओं का भी ख्याल रखा है। तो वहीं आपको बता दें, विनेश फोगाट के चुनाव लड़ने की अटकलों पर मनोहर लाल खट्टर ने क्या कहा। दिग्गज पहलवान विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया के हरियाणा विधानसभा चुनाव में हाथ आजमाने की अटकलों पर केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल खट्टर ने तीखी प्रतिक्रिया दी। उन्होंने कहा कि वे राजनीतिक चक्र में फंस चुके थे। हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री खट्टर ने कहा कि उस समय यानी पहलवानों का आंदोलन उसे कोई नहीं कह सकता था कि वे राजनीति से प्रेरित थे, लेकिन अब हम कह सकते हैं कि वे राजनीति से प्रेरित थे। वे टिकट की मांग कर रहे हैं और पार्टियां भी उन्हें टिकट देने जा रही हैं। ये साफ हो चुका है कि वो आंदोलन राजनीति से प्रेरित था। जी हाँ दोस्तों, इस पर आपकी राय तो बनती है। तो वहीं आपको बता दें, बीजेपी को सत्ता से बाहर रखना मुख्य उद्देश्य हरियाणा में कांग्रेस आम आदमी पार्टी गठबंधन पर मनीष सिसोदिया की दो टूक। दोस्तों हरियाणा विधानसभा चुनाव में कांग्रेस और आम आदमी पार्टी के बीच संभावित गठबंधन को लेकर पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया ने बुधवार को अहम बयान दिया। उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी का मुख्य उद्देश्य बीजेपी को सत्ता से बाहर रखना है। सिसोदिया का दावा है कि एक दो दिनों में दिल्ली सीएम अरविंद केजरीवाल जेल से बाहर आ जाएंगे, फिर गठबंधन और कितनी सीटों पर पार्टी चुनाव लड़ेगी इस पर फैसला लेंगे। कथित शराब घोटाले में अरविंद केजरीवाल दिल्ली के तिहाड़ जेल में बंद है। तो वहीं बता दें, अगर आपने भी अभी तक नहीं बनवाया है ई श्रम कार्ड तो तुरंत बनवा ले। फायदों को जानकर आप भी चौंक जाएंगे दोस्तों। केंद्र सरकार द्वारा विभिन्न क्षेत्रों में काम करने वाले असंगठित मजदूरों के लिए लॉन्च किया है इस कार्ड को। इस पोर्टल के अनुसार केंद्र सरकार योजनाएं लाती है और असंगठित क्षेत्रों के लोगों को सीधा लाभ प्रदान करती है। यदि कोई मजदूर असंगठित क्षेत्र में काम करता है तो फिर इसका लाभ पाने के लिए ई श्रम कार्ड होना अनिवार्य है। तो वहीं दोस्तों ये थे भी सारी बड़ी खबरें। आपको हमारी खबर कैसी लगी? आशा करता हूँ बहुत अच्छी लगी होगी। थोड़ी भी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करके, चैनल को सब्सक्राइब करके, बेल आइकन दबा के comment में जय हिंद कहना मत भूलेगा। मिलता अगली बड़ी खबर में। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।